नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं दाल मेथी की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी होती है। तो यहाँ पे मैंने लिए एक कटोरी मसूर की दाल, एक कटोरी हम लेंगे मूंग की धुली हुई दाल, यानी कि पीली दाल। इन दोनों दालों को अच्छे से मिक्स करके इन्हें साफ़ करके दो तीन बार पानी से धो लेंगे। साथ ही मैंने लिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर, एक कटोरी लेंगे, हरी मेथी, दो हरी मिर्ची लेंगे और लेंगे एक प्याज। इन सबको हमने काट लिया है। कुकर में लेंगे दो गिलास पानी और डालेंगे इसमें धुली हुई दाल को। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और कुकर को हम गैस पे रखकर ढक्कन को लगाकर एक सीटी आने तक इसे पकाएँगे। तो ये लीजिए, एक सीटी आ चुकी है और कुकर को हम नीचे उतार देंगे और ठंडा करेंगे। तड़के की तैयारी करते हैं। पैन को मैंने गैस पे रख दिया है। आधा चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल को अच्छे से गरम करेंगे। डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा को चटकने के बाद यहाँ डालेंगे राई। तो राई से दाल में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। डाल देंगे कटा हुआ प्याज। थोड़ा सा चलाएँगे और डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची को। साथ ही हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इससे है जो दाल में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, तो इसे आप ज़रूर डालें। तो प्याज को हम सुनहरा होने तक भून लेते हैं। डालेंगे इसमें कटा हुआ टमाटर और टमाटर को भी हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ कटी हुई हरी मेथी। तो इन्हें अच्छे से सॉफ्ट कर लेते हैं मिक्स करके और उसके बाद हम यहाँ पर मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि नमक का हमने पहले यूज कर लिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके मसालों को भून लेंगे। तो ये लीजिए, कुकर भी हमारा ठंडा हो चुका है और दाल हमारी बन करके रेडी हो चुकी है। ये देखिए, और तड़का भी हमारा अच्छे से बन चुका है। तो इसमें हम दाल को ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, दाल हमारी बन कर के तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर, या आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, और इसे मिक्स कर लेंगे, गैस को बंद कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी दाल बन कर के तैयार है। इसे हम सर्व करेंगे। तो इसे हम रोटी और चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी होती है। तो दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।